कल कितना बजे तक आ जाएगा विहार पोल्टेक्नी काउंसलिंग का दूसरा रिजल्ट और दूसरे डाउंड में कौन सबरांच, कौन से पोल्टेक्नी कॉलिज में कितना रिंग पर मीलेगा यह जो दो कुश्चन है बहुत सारे स्टुडेंट के दौरा पूछे गए हैं और लगतार कॉमेंट किये गए हैं कि सर बता दीजिए कि जो हम लोग का रिजल्ट है आखिर कल कितने बजे तक आ जाएगा और रिजल्ट में कौन से पोल्टेक्नी कॉलिज में कौन से बरांच आ पोल्टेक्नी कॉलिज मिल गया था लेकिन बरांच पसंद नहीं होने से आप लोग अपग्रेड कर दिये हैं और उसी दिन से इस सिंतिजार में है कि दूसरा रिजल्ट कब आएगा तो आप सभी को बता दे कि कल आएगा आखिर कब तक कल आ जाएगा और कितने रेंग पे उसके उपर फूल डिसकस करने वाले हैं तो अगर आप लोग इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको आज ही मलूम चल जाएगा कि आपको कौन से पोल्टेक्नीक कॉलिज में कौन सा बरांच भी हार पोल्टेक्नीक काउंसलिंग का दूसरा डिजल्ट आखिर कल कब तक आ इसको देखने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपने मुबाइल में जो कुरूम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा उसके बाद इसके सर्च बार में सर्च करना होगा बी सी इसी तो आप लोग देख सकते हैं हम यहाँ पर सर्च कर दिये हैं अब आपको एक पड़ यहाँ पर किलिक कर देना होगा किलिक करके अपने मोबाइल को डेक्ष्ट अप साइट में ओपन कर लेना होगा जैसे आप लोग ओपन किजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के उपर कुछी इस परकार से दिखेगा तब आप एक बड़ यहाँ पर किलिक कर देना होगा जैसे आप लोग यहाँ पर किलिक किजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के उपर कुछी इस परकार से दिखेगा बिहार संजुक्त प्रवेश परतियों के तब परिक्षा परस्यद उसके नीचे लिखेगा बिहार कमबाइंड इंट्रेंस कंप्टेटिव इजामिनेशन बोड यानि या बिहार पोल टेक्निक का ओफिसियल डो साइट है यहीं पर आप सभी को सबसे पर्ले बताया जाता है कि भी हार पोल टेक्निक का जो फोर में आखिर कबसे लेकर कब तक फिलब किया जाएगा फोर हम फिलब के बाद उसका एड्मीट काड कब आएगा और एड्मीट काड आने के बाद परिक्षा कब होगा कांसलिंग काब होगा और कांसलिंग का रिजल्ट काब आएगा तो हम भी यहीं से आप सभी को बताने वाले हैं कि जो आप लोगा कांसलिंग हो चुका है तो उसका जो दूसरा रिजल्ट है आखिर कल कितने बज़े तक आएगा और दूसरे रिजल्ट में आखिर कितने रें पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब ज़ूर्ड कर लेंगे ताकि ऐसे इन्फर्मेटिक वीडियो आप सभी के पास जाते रहें और जो भी लोग आभी तक टेलिग्राम को ज्वाइन नहीं कियें तो आप लोग टेलिग्राम को पी ज्वाइन ज्रूरूर्ड कर लें क्योंकि आज साम को हम लाइव आने वाले हैं और साम के जब लाइव आएंगे तो लाइव में आपको जितने सारे डाउट होंगे सब एको किलियर कर देंगे कि second round में आपको कौन से pole technique college में कौन से branch मीलेगा तो अगर आप लोग अभी तक subscribe नहीं कियें तो subscribe दिरूर कर लिजिएगा ताकि हम जब live आए तो आप सभी लोग उसमें अपना question पुछे और आप सभी को बता सके कि आपको कौन से pole technique college में कौन से branch होगा तो live में जवाइन होने के लिए आप सभी लोग subscribe दिरूर कर लिजिएगा अब चलिए आप सभी को बता दे आखिर जो second round का result है कल कितने बई तक आजाएगा तो इसको देखने के लिए सब से पहले आप सभी को यहाँ पर click करना होगा left side में जहाँ पर लिखा है dcce तो चलिए हम भी यहाँ पर click कर देते हैं जैसे आप लोग यहाँ पर click कीजिएगा तब आपके mobile के screen के उपर कुछ इस पर card से दिखेगा जब जो दूसरा notice होगा आपको इसको open कर लेना होगा open करके आपको download कर लेना होगा और जैसे आप लोग वहाँ पर देखिएगा तब आपके mobile के screen के उपर कुछ इस पर card से दिखेगा ठीक है तो यहाँ पर लिखा हुआ होगा यहाँ पर लिखा होगा कि second round provisional seat allotment result publication date 8.08.2023 तो आप सभी को बता दे जो आप लोग का result है अठाड़े तारिख को साम के 6 बजे के बाद ही publish होगा तो आप लोग 12 बजे एक comment नहीं कीजिए कर सर आभी तक हम लोग का result है वो नहीं आया आप लोग का result है कल 6 बजे के बाद ही आएगा और आखिर कितने रेंग पे कौन सा पूल इसको आप सभी को बताने के लिए साम को live आने वाले है तो आप सभी लोग live session में जरूट जोआने होगेगा और उसके लिए आप सभी लोग subscribe कर लिजिएगा ताकि हम जब live है तो आप सभी को मालूम चल जाए कि माखिर कब live आने वाले है